हाई फ्रेंद्स वेलकम टो माई चैनल ममतापट्स रासिदी और आज हम बनाएंगे बेंगन का फर्था तो आईए फर्था बनाना शुरू करते हैं पर इससे पहले हम देखेंगे कि हमें किनकिन जिसों के सरोत पड़ेगी और अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छे लगे तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब चरूर करें और बेल बटन दबाना ना भूले ताकि मेरी हर नई रेसिपी आप और आपके फ्रेंड्स तक पहुँच पाया है बेंगन का फर्था बनाने के लिए मैंने यहां लिया है एक फ्रेस फुटा इसका वेट करीब साड़ी 500 ग्राम है आठ से दस गार्लिक लॉस एक हरी मिर्च और अधीच अत्रेक्की मेंने पेस्ट बना ली है आठ से दस करी लिउस एक टमाटर जो मैंने छोटे-छोटे टुकडों में काट लिया है एक बड़ी सी प्याज वो भी मैंने छोटे-छोटे टुकडों में काट लिया है एक बा तो मैंने काट लिया है, ओल ने लेंगे, दो से तीन टेबल स्पून, वन टीस्पून मैंने नमक लिया है, आप आपके साथ के अनुसार ले सकते हो, वन टीस्पून धन्या जीरा पाउडर, वन टीस्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ ट पुट्टे को अच्छे तरसे वोश करके पोच लिया है अब यह जो एक्स्टा पॉर्शन है वो हटा लेते हैं और निफ की हेल्फ से हम छोटा सा कट लगा लेते हैं इसमें यहां मैंने चार कट लगा है अब थोड़ा सा ओईल लेके इसके उपर स्प्रेड कर लेते हैं ओईल को बिल्कुल हलके आज से स्प्रेड कर लेंगे अब गेस पे ऐसी कोई जाली आपके पास है तो वो रख सकते हैं नहीं तो आप यह भी रख सकते हैं जो आपम डैनिंग टेबल पर यूज करते हैं वो स्टेंड भी रख सकते हैं मैं यह जाली का यूज कर रही हूँ अब यह भुट्टे को हम इसके उपर रख लेंगे और गेस ओन कर लेंगे भुट्टे को बीच बीच में पर्टा थे रहेंगे और इसी तरह चारो और से पुट्टे को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे अब पुट्टा चारो तरफ से अच्छी तरह से सीख चुका है अब गेस बंद कर लेंगे और पुट्टे को ठंडा होने के लिए रख लेते हैं और तब तक हम बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं करीब दो से तीन टेबल स्पून ओल ले लेते हैं हाफ टी स्पून जीरा करी लिवस प्याज अच्छी तरह से सोटे करेंगे प्याज जब गोल्डन पान हो जाए तब अध्रग हरी मीच और लसुन की पैस दाल देते है और टमाटर प्याज और टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं गेस थोड़ा सा स्लो कर लेंगे और बाकी का मसाला डाल देते हैं इतना मसाला भुनने में करीब 10 मिनिट लगी है वन टीजपून रेड चिली पाउडर हाफ टीजपून हल्दी पाउडर वन टीजपून धन्या जीरा पाउडर वन टीजपून नमक आप आपके ही साब से ले सकते हो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे करीब आधा कब पानी मिलाएंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो अच्छी तरह से पक जाए गेस थोड़ा सा स्लो कर लेते हैं और पुटे को तयार कर लेते हैं निफ या तो हाथ का यूज़ करके आप अच्छी तरह से छिल ले पुटे को करीब इस तरफ अच्छी तरह से पुटे को मैंने छिल लिया है अब चॉपिंग बॉर्ड पे ले लेते हैं ये पोर्शन हटा लेंगे अच्छी तरह से छॉप्ट कर लेंगे अच्छी तरह से छॉप्ट हो चुका है मसाला भी अच्छी तरह से पक चुका है हमने जो पानी डाला था वह भी अब चला गया है अब हरी प्याज मिला लेते हैं और पुट्टा पी साथ नहीं मिला लेंगे बाजरी की रोटी या मक्यदी रोटी के साथ बेंगन का फरता बहुती स्वादिस्ट लगता है मैंने इसमें सुखे लसन का यूज किया है अगर आप चाहो तो हरे लसन का भी यूज कर सकते हैं भुट्टा डालने के बाद करीब 4-5 मिनिट तक हम इसको पकाएंगे करीब 5 मिनिट हो चुकी है और भुट्टे में से धीरी धीरे ओल भी सेपरेट होने लगा है जन्या मिला लेते हैं फ्रेश धन्या मिलाने के बाद आधी मिनिट तक पकाएंगे और इसके बाद हम गेस बन कर लेते हैं अब हमारा बेंगन का फर्था सव करने के लिए बिल्कुल रेड़ी है तो मिलते हैं एक नए रेशिपिक के साथ तब तक के लिए बाबाई गुत स्थी, स्थी, स्थी